आज के वीडियो में हम आपको प्रधानमंत्री shauchalay Yojana के बारे में बताएंगे। Pradhanmantri shauchalay Yojana 2024 के रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुके हैं। जिनको अभी तक shauchalay नहीं मिले हैं गवर्नमेंट की तरफ से, वो आवेदन कर सकते हैं और फ्री shauchalay के लिए राशि पा सकते हैं। इसके लिए आपको shauchalay राशि बारह हज़ार रुपये मिलेंगी और आपको फॉर्म किस तरह से भरना है ये सारी जानकारी आपको वीडियो में दी जाएगी। फ्री shauchalay Yojana का रजिस्ट्रेशन के लिए आपको प्रधानमंत्री SBM सरकारी वेबसाइट है, वहां पर जाकर के आपको आवेदन करना होगा। और दूसरा एक तरीका है कि आप अपने अपने पंचायत पंचायत स्तर से भी आप आवेदन कर सकते हैं। shauchalay Yojana का आवेदन हेतु क्या-क्या पात्रता होनी चाहिए? वह भारत का स्थायी निवासी होना चाहिए और देश के आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लोग योजना का लाभ ले सकते हैं। योजना में आवेदन के लिए आवेदक की न्यूनतम आयु अठारह वर्ष या इससे अधिक होनी चाहिए। उसके पास आवेदक का बैंक खाता नंबर होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए और इसी के साथ फॉर्म भरे जाते हैं। और जो और आवेदक का आधार कार्ड, पहचान पत्र जैसे पैन कार्ड, वोटर आईडी, निवास प्रमाण पत्र, राशन कार्ड, आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, मोबाइल नंबर, बैंक की पासबुक, पासपोर्ट साइज फोटो, इनकी ज़रूरत पड़ती है। अब आगे का वीडियो आप देखिए किस तरह से चाहे फॉर्म भरे जाते हैं। आपको गूगल पर SBM टाइप करना है और इसको सर्च करना है। स्वच्छ भारत मिशन पर क्लिक करना है। इस तरह से आपको इंटरफेस नज़र आएगा। इसको फुल डेस्कटॉप पर कर लेता हूँ। इसके बाद आपको नीचे जाना है। आपको इसको नीचे खिसकाना है और नीचे खिसका करके आपको application form for I double H L पर क्लिक करना है।
और क्लिक करने के बाद इस तरह से इंटरफेस निकलेगा आपको। यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना है, इधर ओटीपी आएगा, इधर कैप्चा कोड डाल करके इसको सबमिट कर देना है। अब यहाँ आपको क्या करना है, यहाँ पर जब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाता है तब जा कर के आपको मोबाइल नंबर डालने होते हैं। अब आपको सिटीजन रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है ऊपर, इस पर क्लिक करते ही आपको इस तरह का इंटरफेस नज़र आएगा। इसमें आपको फॉर्म भरना है, अपना मोबाइल नंबर, अपना नाम, मेल फीमेल जेंडर जो भी है, अपना पता, राज्य का नाम और कैप्चा कोड डाल करके आपको भरना है। इस तरह से भरने के बाद आपको जो पहले दिखाया था उसी तरह का इंटरफेस नज़र आएगा। भरने के बाद आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर और यहाँ ओटीपी पर सेंड करेंगे, ओटीपी दर्ज करना है और कैप्चा कोड डाल करके दाखिल कर देना है। जब आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो इस तरह का आपका फॉर्म खुलेगा। इसमें मैंने नाम, मोबाइल नंबर और एड्रेस को हाइड कर दिया है ताकि यूट्यूब की तरफ से कोई परेशानी नहीं आए। फिर आपको ये तीन डॉट पर क्लिक करना है। तीन डॉट पर क्लिक करने के बाद आपको किस तरह का खुलेगा वो मैं दिखाता हूँ। तीन डॉट पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको दो ऑप्शन नज़र आएंगे, एक तो नया आवेदन वाला और एक एप्लीकेशन देखें। तो नए आवेदन पर क्लिक करें। इसको खोलते ही आपको आपका आधार नंबर और आधार नंबर में जो नाम है वो नाम भरना है और बैंक की पासबुक स्कैन करके अपलोड करनी है। नया एप्लीकेशन फॉर्म कैसे खुलेगा वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। और फिर जो एप्लीकेशन स्टेटस है इससे आप देख सकते हैं कि आपका फॉर्म कहाँ कहाँ तक पहुँचा है। पांच स्टेप होगी उसमें और उससे पता चलेगा कि आपका फॉर्म कहाँ तक पहुँचा है और लास्ट में आपको अपने खाते में पैसे मिल जाएंगे। जैसे ही आप क्लिक करोगे नए एप्लीकेशन पर तो आपको इस तरह से खुल के आएगा। इसमें आपका आधार नंबर डालना है, आपका नाम डालना है, आधार कार्ड में जो नाम है वो, फिर आधार नंबर डालना है और इसको इस खाने पर क्लिक करके आपको आधार नंबर सत्यापित करना है। सत्यापित होने के बाद यहाँ हस्बैंड का नाम, जो पिता का नाम महिला के नाम से भरा जा रहा है तो महिला का लिंग डालना है, महिला। और फिर जो राशन कार्ड है आपका, जिस श्रेणी का राशन कार्ड है उसको डालना है। और यहाँ पर कैटेगरी डालनी कि आप कौन सी कैटेगरी से आते हैं और ये आधार नंबर और आधार संख्या अपने आप आ जाएंगी। और इधर आपको राज्य का नाम लिखा हुआ आ जाएगा, ज़िले का नाम लिखना है, ब्लॉक का नाम लिखना है, पंचायत का नाम लिखना है, टाइप करना है, अपने आप आ जाएगा। ग्राम का नाम अपना जो भी है, निवास का स्थान पता जो भी है। फिर नीचे आपको बैंक डिटेल डालनी है। आप I F S C code डाल दोगे तो आपका सारा बैंक विवरण पूरा खुल के अपने आप आ जाएगा। इसमें खाता नंबर डालना है और खाता नंबर डालने के बाद खाता संख्या और आपको इस पर दो सौ के बी की फ़ोटो इमेज अपलोड करनी होगी, स्कैन की हुई, और इसके बाद आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपका इस तरह से रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। आवेदन संख्या प्राप्त हो जाएगी। जब आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा तो आप आवेदन की स्थिति देख सकते हैं और आवेदन की स्थिति में चेक करके आप लाभार्थी का नाम है, हस्बैंड का नाम, कौन सा वर्ग है, इस तरह से आपको पहला स्टेप तो आपका आवेदन भरना हो गया। दूसरे में आपके आवेदन की जांच की जाएगी, फिर जियो टैगिंग के लिए आवंटन किया जाएगा, फिर S T L geo tagging होगी, फिर उसके बाद में आपको पैसे मिलेंगे। तो इस तरह से आप अपना आवेदन कंप्लीट कर सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करें।